Hello friends, welcome to Healthy Sansaar. डायबिटीज़ में मेथी दाना का बहुत महत्व है। कुछ लोग मेथी दाना इसलिए खाते हैं कि इससे उन्हें शुगर नहीं होगा। जिन्हें शुगर हो चुका है वह इसलिए खाते हैं कि इससे उनका शुगर ठीक हो जाएगा। पर क्या वाकई में मेथी शुगर का दवा है या यह सिर्फ हमारे मन का भ्रम है? मेथी खाएं या नहीं? मेथी दाना पानी में भिगोकर सुबह खाया जाता है, पर सबसे अच्छा तरीका है इसका स्प्राउट्स खाया जाए। जो स्प्राउट्स होते हैं उनमें फाइबर के साथ-साथ हर तरह का विटामिन मौजूद होता है। स्प्राउट्स सीड्स का वह स्टेज है जिसमें सीड्स में मौजूद सभी तरह के न्यूट्रिशन का भरपूर यूज़ हो रहा है। इसमें कार्ब्स बहुत कम, फाइबर बहुत ज़्यादा और जो न्यूट्रिशन इसमें मौजूद है वह पूरी तरह से शरीर के द्वारा एब्जॉर्ब कर लिया जाता है। सीड एक बंद पैकेट है जिसके अंदर न्यूट्रिशन है। सीड में फाइटिक एसिड होता है। वही सीड जब पानी में सोख होने के बाद स्प्राउट्स के रूप में बदलते हैं तो उनका फाइटिक एसिड खत्म हो जाता है और सारे न्यूट्रिशन बाहर निकलते हैं, जिससे नया जीवन मिलता है और एक बीज पौधा का रूप ले लेता है। डायबिटीज़ में मेथी दाना जब स्प्राउट्स के रूप में खाते हैं तो यह 15 एम जी पर डी एल से 20 एम जी पर डी एल शुगर कम कर देता है। यदि 10 ग्राम मेथी दाना भिगोकर उसका स्प्राउट्स ब्रेकफास्ट में खाया जाए, मतलब पहले मेथी का स्प्राउट्स खा लीजिए, फिर अपना ब्रेकफास्ट कीजिए। मान लीजिए आपने 50 ग्राम गेहूं के आटा और मूली कद्दूकस करके उसका बना हुआ पराठा खाया तो शुगर लेवल 170 तक आ रहा है। लेकिन जब methisprouts आप खा चुके हैं तो शुगर लेवल 150 तक आएगा। 20 M G पर डी एल शुगर लेवल कम होना छोटी बात नहीं है। इसी से आपके H B A one C पर बहुत असर दिखेगा। ज़रूरी नहीं है कि केवल शुगर पेशेंट ही मेथी के स्प्राउट्स खाएं, यह सभी खा सकते हैं। 10 ग्राम मेथी से बना स्प्राउट्स खाते हैं तो 6 ग्राम कार्ब्स मिलेगा, 3 ग्राम तक प्रोटीन मिल जाएगा, फैट 0.6 ग्राम, फाइबर 4 ग्राम तक मिलेगा, कैल्शियम 17.6 मिलीग्राम मिलेगा, पोटाशियम 77 मिलीग्राम, आयरन 3.35 mg, इससे मिल जाएगा। जिंक 0.25 mg, selenium इससे 0.63 mcg तक मिल जाएगा। इसमें हर तरह के विटामिन बी मौजूद है। B one, B two, B three, B six, folic acid अर्थात विटामिन बी नाइन, साथ में कोलिन, ये भी इसमें मौजूद है। Vitamin A, vitamin C, biotin यह भी मेथी दाना में भरपूर है। मेथी दाना एक मल्टीविटामिन और मिनरल्स का एक पैकेट है। 10 ग्राम मेथी दाना का स्प्राउट्स बहुत सारी बीमारी को ठीक करने में अपना योगदान देता है। एनीमिया, हड्डियों की कमजोरी, ब्लड प्रेशर की परेशानी, मेमोरी और ब्रेन फॉग जैसी परेशानी सभी में यह फ़ायदा पहुंचाता है। इसलिए मेथी दाना के स्प्राउट्स को अपने डाइट का एक पार्ट बनाइए। सुबह में खाया गया दो मूली का पराठा या गोभी के पराठा जितना न्यूट्रिशन देगा उतना 10 ग्राम मेथी दाना के स्प्राउट से भी मिलेगा। डायबिटीज़ है तो इसे बिल्कुल इग्नोर ना करें। Thanks for watching.